साथ्य नमस्ते आज हम प्रश्नावली 9.3 के प्रश्न 9 से 16 हल करेंगे तो हमारा प्रश्न 9 है समानतर चतरबुज ABCD की एक भुजा AB को एक बिंदु P तक बढ़ाया गया यानि हमारे पास एक समानतर चतरबुज ABCD है जिसमें ये जो भुजा AB है इसको हमने P तक आगे बढ़ा ठीक है आगे प्रश्न कहा रहा है A से होकर CP के समानतर खीची गई रेखा बढ़ाई गई अब हमने क्या करा A से एक रेखा खीची इस प्रकार नीची की और जो इस CP के समानतर है इस CP के समानतर हमने एक रेखा खीची जो A से होकर गुजर रही है और इस CP के समानतर है ठीक है CB को Q पर मिलती है और ये जो CB है ये जो हमने रेखा खीची ये CB को कहा मिल रही है Q पर मिल रही है और फिर समानतर चत्रपुच PBQR को पूरा किया गया और जब ये लाइन हमने खीची तो इस से हमें क्या मिला एक समानतर चत्रपुच PBQR मिला ठीकि यानि ये भी एक समानतर चतरगुज है और ABCD भी हमारा एक समानतर चतरगुज है दर्साइए कि area of ABCD बराबर है area of PBQ1 यानि इस समानतर चतरगुज का जो छेतरफल है वो इस समानतर चतरगुज के छेतरफल के बराबर है ये हमें सिद्ध करना है तो इसके लिए सब शब पहले हम क्या करेंगे एक रचना करेंगे हम क्या करेंगे इस समानतर चत्रबूज का विकन एसी खीचेंगे और इस समानतर चत्रबूज का विकन क्या खीचेंगे क्यूब पी खीचेंगे ठीकी यह हमने क्या करा विकन खीचे तो रचना में लिखेंग तो देखो हम रचना में लिखेंगे विकर्ण विकर्ण AC वर PQ को मिलाया हमने क्या करा जो हमें प्रश्ण के अंदर ये चीतर दिया था हमने AC और PQ को मिलाया इससे हुआ क्या तो इससे ये हुआ कि हमने एक नियम पड़ा था कि जब दो समानतर रेखा है हमारे पास हो देखो यहाँ पर CP और AQ यह हमें प्रश्ण में समानतर रेखा है दी हुई और इस पर हमें दो त्रिबूज बने हुए मिल रहे है जिनका आधार एक ही है तो देखो इसमें एक तो त्रिबूज यह हो गया ACQ है ना दूसरा त्रिबूज हो गया APQ यह एक ही आधार AQ पर इस्ति थे ठीक है इनका आधार AQ है और दोनों ही आकरदिय जो है वो समानतर रेखाओं के बीच में इस्ति थे तो हम यह कह सकते है कि इस त्रिबूज का जो चैतरफल होगा वो इस त्रिबूज के ACQ त्रिबूज ACQ व दूसरा त्रिबूज कौन सा है APQ है ना APQ का आधार का आधार जो है वो क्या है AQ है का आधार AQ है तथा दोनों ही त्रिबूज समांतर रेखा एक तो आपके CP हैना CP व AQ CP व AQ पर इस्तित है CP व AQ पर इस्तित है ह्तित है अतह हम ये लिख सकते है कि जो त्रिबूज ACP का जो चहतरफल होगा ACQ का जो चहतरफल होगा area of त्रिबूज ACQ का जो चहतरफल है वो area of APQ के चहतरफल के क्या है बराबर है, area of A, P, Q के चैतरफल के बराबर होगा, यह हम नियम जानते हैं, है ना, अब हम इसे समिकरन एक नाम देंगे हमें कौन सा चैतरफल चाहिए, हमें यह वाला चैतरफल चाहिए ठीके, इस समानतर चतरफुज का यह जो तरफुज है, यह चैतरफल चाहिए, और इस समानतर चतरफुज के, जो यह तरफुज है इसका चैतरफल मुझे चाहिए तो यहाँ पर extra कौन सा आ रहा है इसको में, यह जो तरफुज है A, B, Q, यह तरफुज इन दोनों ही त्रिबूजों में क्या आ रहा है एक्स्ट्रा आ रहा है तो हम क्या करेंगे समीकरन एक में से इस त्रिबूज को हटा देंगे, घटा देंगे ठीके, तो इस से होगा क्या देगो समीकरन एक मैं से मैं से त्रिबूज है ना इसका छेतरपल गटाना है तो हम यहां लिखेंगे area of area of a b q गटाने पर गटाने पर तो इसको गटाने से क्या होगा देखो बराबर के इस साइड में क्या है area of a c q है इसमें से हमें क्या गटाना है त्रिबूज a b q गटाना है area of त्रिबूज ABQ घटाना है फिर बराबर के इस साइड में क्या है area of APQ इस में से भी क्या घटाना है ABQ घटाना है area of ABQ त्रिबूज जो है वो घटाना है तो जैसे ही इन दोनों त्रिबूज में से ये त्रिबूज हट जाएगा तो हमारे पास इस साइड में ये वाला त्रिबूज बचेगा ABC है ना area of triangle ABC बचेगा बराबर इस साइड में क्या बचेगा PBQ त्रिबूज का छेतरफल बचेगा area of PBQ जो है इसका छेतरफल हमारे पास बचेगा ठीक है अब देखो ये जो त्रिबूज ABC का जो छेतरफल है वो किसका आदा है इस समानतर चेतरफल का आदा है हम जानते हैं कि हमारे पास यदि कोई समानतर चेतरफल है ठीक है और इसमें ये line जो है इसका विकर्ण है तो ये विकर्ण जो है इसमें जो दो त्रिबूज बन ठीक के कौन समांतर चतुर्बुज का विकर तो इसका मतलब यह हुआ कि कि ये समांतर चतुर्बूज का जो छेतरफल होगा वो इस त्रिबूज के छेतरफल से क्या होगा आदे के बराबर होगा ठीक हमें बराबर करना है तो समांतर चतुर्बूज समांतर चत्रबुज के चैत्रफल के आदे के बराबर होगा तो यहां हम लिख सकते हैं क्या लिख सकते हैं अब ठेक से समझना इसको इसको मैं समिकरण 2 लिख देता हूँ अब हम जानते हैं कि त्रिबुज A, B, C का जो चैत्रफल है एरिया ओफ ट्राइंगल A, B, C का जो चैत्रफल है वो इस समांतर चत्रबुज के चैत्रफल के आदे के क्या होगा बराबर होगा यानि यह समांतर चत्रबुज का जो चैत्रफल है वो त्रिबुज के चैत्रफल के आदे के क्या होगा बराबर हो गया यह हम जानते हैं तो यह हो गया एक बटा दो एरिया ओफ समांतर चतुरबूज A B C D है ना हमें आधा का गुणा किस में करना A B C D में करना है क्योंकि इसको हमें क्या करना है बराबर करना है है ना तो यह हो गया हमारा समीकरन नंबर तीन इसी प्रकार देखो यहां भी एक समानतर चतुर्भुज है है ना और यह इसका क्या है विकर तो यहां भी यह नियम लागव होगा कि area of त्रिबुज PBQ जो है area of PBQ जो है वो एक बटा दो area of समानतर चतुर्भुज PBQR के बराबर होगा है ना यह हो गया समीकरन नंबर चार तो देखो समीकरन दो तीन और चार को ध्यान से देखो ABC किस के बराबर है ABCD के बराबर है PBQ किस के बराबर है PBQR के बराबर है यानि ये दोनों आपस में क्या होंगे बराबर होंगे क्योंकि समिकरण दोनों ही क्या है बराबर है ठीक है तो यहां हम लिखेंगे समिकरण 2, 3 तथा 4 से समीकरन समीकरन 2 3 वर 4 से हम ये कह सकते हैं कि 1 बटा 2 area of ABCD जो है ठीके वो 1 बटा 2 area of यानि ये दोनों आपस में बराबर हो जाएंगे PBQR के बराबर होगा ठीके अब जब बराबर के दोनों साइड में एक बटा 2 से एक बटा 2 हम हटा सकते हैं है ना तो एक बटा 2 एक बटा 2 हड़ी के तो क्या हुआ area of ABCD जो है वो area of PBQR के क्या होगा बराबर होगा यही हमें क्या करना था सीद्ध करना था हैंड्स प्रूब परस्न दर्स है एक सम्बलम चतरबुज ABCD जिसमें AB समानतर DC है यानि एक हमें सम्बलम चतरबुज दिया है यह हमारा हो गया सम्बलम चतरबुज अब इसमें इसका नाम क्या है ABCD जिसमें AB समानतर DC है यानि यह बुजा इसके क्या है समानतर है के विकण AC और BD परस पर O पर प्रतिछेद करते हैं अब इसके विकण जो है AC एक विकण तो हमारा क्या हो गया AC दूसरा विकण क्या हो गया BD ये दोनों इस विकण कहां प्रतिछेद कर रहा है बिंदू O पर दर्साई है कि area of AOD बराबर है area of BOC अब हमें ये AOD जो area यानि इस त्रिबूज का जो छेतरफल है वो इस त्रिबूज के छेतरफल के बराबर है ये हमें सिद्ध करना है तो देखो बहुत ये आसान है हमने एक नियम पढ़ाता कि फिर दो समानतर रेखाओं के बीच में यदि दो त्रिबूज इस प्रकार इस्तित है कि इनका आधार एक तो त्रिबूज ये वाला दूसरा त्रिबूज ये वाला इनका आधार एक ही हो और दोनों त्रिबूज समानतर रेखाओं के बीच में इस्तित हो तो इस त्रिबूज का च्छेतरफल है वो इस त्रिबूज के च्छेतरफल के क्या होगा बराबर होगा ठीक है यह हमारा नियम हम जानते हैं तो सबसे पहले हम लिखेंगे त्रिबूज यहां जो त्रिबूज है ए डी बी त्रिबूज ए डी बी व दूसरा त्रिबूज कौन क्या है AB, दोनों का आधार AB है, मैं आधार, आधार क्या है, AB है, AB है तथा, दोनों ही त्रिबूज, दोनों ही त्रिबूज, समानतर रेखा, एक तो AB, DC के बीच इस्थित है, के बीच इस्थित है, अता हम कह सकते हैं, क्या कह सकते हैं, कि area of ADB जो है, वो area of ABC के बराबर है, ठीक है, लेकिन हमें क्या सिद्ध करना है, हमें तो केवल इतना सा त्रिबूजी चाहिए, पूरा त्रिबूज नहीं चाहिए, ठीक है, हम क्या करेंगे, इस पूरे त्रिबूज में से, ये वला त्रिबूज जो है, घटा देंगे, कौन सा, A, O, B, दोनों में से A, O, B त्रिबूज घटा देंगे, तो हम लिखेंगे, दोनों 500 में दोनों 500 से एरिया ओफ AOB घटाने पर घटाने पर पहले बराबर के इस तरब जो त्रिबूज है Area of ADB ठीक है इसमें से मुझे क्या घटाना है Area of AOB घटाना है फिर बराबर के इस साइड में जो त्रिबूज है Area of ABC है ना इसमें से भी मुझे क्या घटाना है Area of AOB घटाना है तो जब मैं इनको घटाऊंगा तो ये तरिबूज हमारा हट जाएगा यानि ये तरिबूज इसमें से निकल जाएगा और ये तरिबूज जब निकल जाएगा तो कौन सा तरिबूज बचेगा AOD तो यहां पर घटाने पर बचेगा Area of AOB बराबर इसमें से इस पूरे बड़े मैं से ये वाला तरिबूज जब घटाएगे तो हमारे पास कौन सा बचेगा BOC Area of BOC बचेगा और यही हमें क्या करना था C भी करना था ठीक है तो बस इतना ही इसका उत्तर है प्रश्न 11 है आकरती में A, B, C, D, E एक पंच बुज है यानि ये A, B, C, D, E जो है वो एक पंच बुज है पंच बुज क्या होता है जिसमें पांच बुजा है तो ये इस प्रकार के आकरती हमें यहां पर देखने को मिल रही B से होकर A, C के समानतर खीची गई रेखा बढ़ाए गई DC को F पर मिलती है है ना यहां से B से हमने रेखा खीची जो A, C के समानतर है और D, C को आगे बढ़ाने पर ये कहां मिलती है F पर तो इस प्रकार के एक आकरती बनेगी यहां पर दर्साइए की Area of A, C, B हमें ये बताना है की A, C, B का जो चैतरफल है यह पूरा जो त्रिबूज है A, C, B इसका जो चैतरफल है वो A, C, F के चैतरफल के बराबर है A, C, F इस त्रिबूज के चैतरफल के बराबर है पहले तो ये सिद्ध कर लेते है तो चलो पहले हम यही सिद्ध कर लेते है ठीके तो यहां पर देखो जो हमारा एक समानतर चैतरफल बन रहा है कि B, F और A, C ये दोनों समानतर रेखा है एसा हमें प्रश्ण में दिया हुआ है ठीक है तो यहां पर देखो यहां पर यह दोनों अगर समानतर रेखा है है ना तो यहां से एक त्रिबूज जो बन रहा है यह वाला त्रिबूज इसका छेतरपल और इदर से जो त्रिबूज बन रहा है इसका छेतरपल यानि इन दोनो त्रिबूजां को जो छेतरपल है ठीक है वो आपस में बराबर होगा क्योंकि इनका आधार एक ही है और दोनों समानतर रेखाओं के बीच में इस्तित है तो पहले हम लिखेंगे कि त्रिबूज A C B V त्रिबूज A C F का जो आधार है का आधार दोनों का आधार क्या है यह A C दोनों त्रिबूजों का आधार क्या है A C दोनों में A C है देखो इसमें भी A C है इसमें भी A C है तो दोनों का आधार क्या है A C ठीक है तथा दोनों ही त्रिबूज दोनों ही त्रिभूज दोनों ही त्रिभूज समांतर रेखा हूँ समांतर रेखा एक तो AC और BF के बीच इस्थित है AC AC वर BF के बीच इस्थित है ठीक है तो अगर यह नियम इसमें लग रहा है तो उन्हें कह सकते हैं अतहर एरिया ओफ त्रिभूज ACB और एरिया ओफ त्रिभूज ACF दोनों का चैतरफल आपस में क्या होगा बराबर होगा यह हो जाएगा हमारा समिकरन नमबर 1 तो देखो पहली चीज तो हमारी सिद्ध हो गई अब दूसरी चीज अगर हमें सिद्ध करनी है तो हम क्या करेंगे यह जो हमने समिकरन एक लिया है इसमें यह चत्रफूज हम दोनों में जोड़ देंगे जैसे ही यह चत्रफूज हम दोनों में जोड़ेंगे दोनों त्रिभूजों के अंदर जोड़ेंगे हमारा ये दूसरा वाला भी automatic सिद्ध हो जाएगा ठीक है कैसे होगा देखो बराबर के इस side में मुझे क्या जोड़ना है A C D E चत्रबु जोड़ना है इसमें लिखेंगे area of A C B में मुझे क्या जोड़ना है area of A C D E A C D E ठीक है बराबर area of A C F में भी हमें क्या जोड़ना है A C F में भी हमें क्या जोड़ना है area of A C D E A C D E ये हमें जोड़ना है ठीक है तो देखो इन दोनों को जोड़ने पर हमें क्या मिलता है एक तो हमने क्या जोड़ा A C B A C B ये वाला त्रिबू जोड़ा ठीक है यह वाला त्रिबूज जोड़ा एक हमने यह जोड़ा तो दोनों को जोड़ने पर हमें के मिला A B C D E area of A C A B Sorry A B C D E यह पूरा छहतरपल हमें मिल गया ठीक है और A C F A C F यह यह वाला त्रिबूज इसको हटा देते हैं A C F यह वाला त्रिबूज हमने इसमें जोड़ा तो हमको क्या मिल गया हमको मिल गया A F D E का चैतरपल A F D E का चैतरपल यह लिखेंगे area of A F D E का चैतरपल हमको मिल गया है ना या फिर इसको A E D F भी लिख सकते हैं A E D F भी लिख सकते हैं यह लिख देते हैं क्योंकि हमें यह सिद्ध करना है तो A E D F कर दो इसको ठीक रहेगा तो देखो यह दूसरा भी हमारा तक नहीं पड़ेगा बराबर के दोनों साइड में हमें यह दोनों चीजे मिल रही है इसका मतलब यह प्रश्ण हमारा सही है इसको हमने सही से हल करा है प्रश्ण बारा है एक गाव के एक निवासी इतवारी के पास एक चतुर भुजाकार भुकंड है यह यह A B C D जो है वो मान लो इतवारी का एक चतुर भुजाकार क्या है भुकंड है उसके पास में है यह उस गाव की ग्राम पंचैत ने उसके भूखंड के एक कौने से उसका कुछ हिस्सा लेने का निर्णे लिया ताकि वहाँ एक स्वास्त्य कैंदर का निर्मान कराया जा सके तो गाव के जो पंच है उन्होंने इत्वारी को कहा कि आपके इस भूखंड से एक कौना हमें देदो ताकि हम क्या करें वहाँ पर एक स्वास्त्य केंदर का निर्मान कर सके यानि होस्पिटल जैसा छोटा सा होस्पिटल बना सके फिर आगे प्रश्न कहा रहा है इत्वारी के इस प्रस्ताव को इस प्रतिबंद के साथ स्विकार कर लेता है कि इसे इस भाग के बदले उसी भूखंड के सलगन एक भाग ऐसा दिया जाए कि उसका भूखंड त्रिबूजाकार हो जाए इस प्रस्ट कीजिए कि इस प्रस्ताव को किस प्रकार करियानवीत किया जा सकता है ठीक है तो उन्होंने का भई आप इत्वारी ने कहा कि अगर आपको ये कौना चाहिए इस इस्से का ठीक है? तो मेरी एक सर्त है, सर्त ये है कि आप ये कौना ले लो, इसकी जगह, मुझे इसका एक जो ये खेत है न? इतने ही छेतरफल का, इसी भूखंड के छेतरफल का, है न? मुझे तृबूजा कार भूखंड दे दो, है न? यानि चतुर्बूज के भूखंड को अमें का चैत्रफल उस त्रिबूज के चैत्रफल की क्या होना चाहिए बराबर होना चाहिए तो देखो इस प्रश्ण को कैसे करना है पहले तो माना माना इत्वारी के पास इत्वारी के पास अब इसमें क्या करेंगे क्योंकि रचना क्यों करनी है क्योंकि हमें यहां कॉर्णर से एक भाग जो होस्पिटल बनाने के लिए पंच को देना है तो हम क्या करेंगे पहले तो एस इक को मिलाएंगे रचना क्या करेंगे ऐसी a वसी को मिलाया एवड़ सी को मिलाया यह हमारी पहली रचना को गई इसके बाद हमें क्या करना हαι इस के समानतर बिंदू डी एक हमें लाइन खीचनी है, एक रेखा खंड खीचना है, तो ये जो है, ये डी से जो हमने रेखा खीची, वो किसके समांतर है एसी के समांतर है, इसको मान लो मैंने नाम दे दिया ठीक है तो यहां आगे लिखेंगे मिलाया तथा तथा एसी समानतर डी ए खीचा ठीक है हमने बाद में क्या किरा एसी के समानतर ये डी ए खीचा अब हम ए और ए को मिलाएंगे किसको मिलाएंगे E और A को मिलाया फिर हमने क्या करा E और A को मिलाया और हम क्या कर सकते हैं और हम क्या करते हैं E और C को भी मिला देते हैं ठीके E और C को भी मिलाया ठीके तो ये हमने रचना करी अब इसको हमें solve कैसे करना है इसको हमें सीध्य करना है कि ये जो चत्रबूज का हिस्सा है वो त्रिबूज के हिस्से के बराबर होना चाहिए है ना चलो इसको हम सीध्य करते है या आगे solve करते है तो अब हम क्या करेंगे देखो यहां पर जो हमने चत्रबूज बनाया है इसमें ये एसी जो है वो इस त्रिबूज का आधार भी है देखो एक तो त्रिबूज ये वाला हो गया ये वाला त्रिबूज हो गया ठीक है दूसरा हमारे पास इसी आधार से एक त्रिबूज और बन रहा है ये वाला ठीक ह एक तो ये त्रिबूज बन रहा है, दूसरा ये वाला त्रिबूज बन रहा है, तो यहाँ पर हम इन दोनों त्रिबूजों का छेतर पर लापस में बराबर कर सकते हैं, किस नियम से, तो नियम हमें पता है कि त्रिबूज, एक तो हमारा हो गया, A, C, E, V, दूसरा त्रिबू है तथा दोनों ही त्रिभूज हमने देखो एसी और डी को समानतर रेखा बाना है ना तो दोनों ही त्रिभूज समानतर रेखा एक तो एसी व दूसरी एडी के बीच में इस्तित है अतह हम कह सकते हैं कि इस त्रिभूज का जो चैतरपल है वो इस त्रिभूज के चैतरपल के क्या होगा बराबर होगा तो आगे लिखेंगे अतह एरिया ओफ एरिया ओफ एरिया ओफ एसी डी यानि एसी डी का जो चैतरपल है वो एसी ए के चैतरपल के बराबर है एरिया ओफ एसी ए के चैतरपल के क्या होगा बराबर होगा यह हो जाएगा हमारा समिकरन नंबर एक ठीक है अब हमें क्या करना ह की यह जो हिस्सा है कौन सा यह वाला हिस्स और यह वाला पूरा क्टिंगे यह ESIES पूरा एम उवस्पिटल के लिए देना है तो अब हमें क्या करना है अगर यह पूरा हिसा में hospital बनाने के लिए देता हूं तो यहां पर देखो एक क्यfilोग त्रीवरी के पूर्छि इसको देना पड़ेगा इतवारी को देना पड़ेगा, तो, हम क्या करेंगे, कहिए में रित्वारी का पुर्ण्ड है 1, इसको लिख देतेए, एरिया ओफ Area of ABCD जो है जो इत्वारी का भुकंड है वो दो त्रिबूज से मिलकर बना है एक तो ये वाला त्रिबूज दूसरा ये वाला त्रिबूज है ना एक तो कौन सा त्रिबूज हो गया Area of ABC और दूसरा त्रिबूज हो गया Area of ACD है ना ACD अब देखो समिकरन एक में हमें A, C, D किसके बराबर दिया है A, C, E के बराबर दिया हूँ तो इस A, C, D की जगह में A, C, E लिख सकता हूँ है ना तो होगा क्या देखो Area of A, B, C, D जो है वो A, B, C का तो A, B, C ही रहेगा ठीक है लेकिन इसकी जगह इसकी जगह में क्या लिख सकता हूँ A, C, E लिख सकता हूँ उपर प्लस इसकी जगह क्या लिखूँगा A, C, E यह मैंने कैसे लिखा तो by one यानि समिकरन एक से मैंने यह लिख दिया यहाँ पर चलो अब देखो A, B, C कौन सा है A, B, C ये वाला भाग है ठीक है और A, C, E कौन सा है तो A, C, E हमारा यह वाला भाग है देखो A, C, E तो अब देखो यह वाला भाग और यह वाला भाग यह दोनों भाग मिलकर देखो एक बड़ा आत्रिबूज बना रहे हैं तो area of area of A, B, C, D हमें क्या मिलेगा area of इन दोनों को जब हम जोड़ेंगे तो हमें E, B, C मिल जाएगा area of triangle E, B, C मिल जाएगा यानि जो हमारा प्रश्ण था कि हमने क्या करना है यह वाला कॉर्णर इदर वाला कॉर्णर जो है हॉस्पिटल के लिए देना है यह वाला कॉर्णर हॉस्पिटल के लिए रहा है तो यह जो चत्रबुच का भुखंड है A, B, C, D इसकी जगा इसी के छेतरफल के बराबर हमें एक त्रिबुच का टुकडा देना पड़ेगा और त्रिबुच का टुकडा जो है वो कौन सा है E, B, C है E, B, C यह वाला भुखंड हमें इतवारी को देना पड़ेगा तो इस प्रकार से जो है आपको यह प्रश्ण बारा करना है प्रश्ण तेरा है A, B, C, D एक सम्बलम चत्रबुच यानि हमें चित्र बनाना है एक सम्बलम चत्रबुच A, B, C, D का ठीक है यह हो गया A, B, C और D जिसमें A, B समांतर D, C है इसमें यह बुझा A, B जो है वो D, C के समांतर हमें दी हुई है A, C के समांतर एक रेखा A, B को X पर और B, C को Y पर प्रतिछेद करती है ठीक है अब हमें क्या करना इस A, C के समांतर यहां पर मैं A, C बना देता हूँ विकर्ण इसके समांतर हमें एक ऐसी रेखा खीचनी है कि वो A, B पर तो बिंदू X हो और B, C पर वो बिंदू Y हो लेकिन X और Y को मिलाने पर यह जो रेखा बनेगी वो इस A, C के क्या होगी समांतर होगी सिद्ध कीजिए कि Area of A, D, X अब हमें सिद्ध करना है कि A, D और X का जो चैतरपल है इस त्रिबूज का जो चैतरपल है वो Area of A, C, Y Area of A, C, Y यानि A, C, Y इस त्रिबूज के चैतरपल के बराबर है यह जो त्रिबूज है वो इस त्रिबूज के चेतर फल के बराबर है यह हमें सिद्ध करना है आगे संकेत है C X को मिलाईगे तो हम क्या करेंगे C और X को मिलाएंगे तो इसको जो मैं है हमने डॉट लाइन से मिला देता हूं तो देखो बहुत ही सरल प्रश्ण है इसमें हमने एक रचना करी है रचना क्या करी है हमने रचना में C और X को मिलाएं यह हमने इसमें रचना करी ठीक है चला अब इसको सिद्ध करते हैं इसको क्या करेंगे सिद्ध करेंगे देखो हमने एक नियम पड़ा था कि जब दो समानतर रेखाओं के बीच में कोई भी दो त्रिबूज हो इस प्रकार हो कि उनका आधार एक ही हो और दोनों ही त्रिबूज जो है समानतर रेखाओं के बीच में हो तो इन दोनों अब देखो ये वाला जो है ये सम्बलम चत्तुरबुज जो है ठीक है ये वाला ले रहा हूं में A X C और D ठीक है इसमें जो त्रिबुज बराबर है पहले हमें वो लेने हैं त्रिबुज एक तो ले रहा हूं A D X है ना त्रिबुज A D X वो दूसरा त्रिबुज में ले रहा हूं A C X ये वाला त्रिबुज ठीक है A C X वो त्रिबुज A C X का जो आधार है है ना दोनों का आधार देखो दोनों का आधार क्या है A X का आधार क्या है A X त्था दोनों ही त्रिबुज समानतर रेखा A X वो डीसी के बीच में है A X वो डीसी के बीच में है अब आप कहूंगे सर A X तो हमें समानतर रेखा दी ही नहीं A X लेकिन देखो हमें प्रश्ण में A B और डीसी समानतर दे रही है A B और डीसी तो अगर A B डीसी के समानतर है तो A X जो है वो A B का ही एक छोटा भाग है इसका मतलब ये भी इसके क्या होगी समानतर होगी तो इसका मतलब ये दोनों जो त्रिबुज है इनका छेतरपल जो है वो आपस में बराबर होगा यानि अब मैं कह सकता हूँ अतह अतह एरिया ओफ त्रिबुज A D X A D X बराबर होगा एरिया ओफ त्रिबुज A C X के A C X इसे मैं समीकरण एक नाम देता हूँ देखो हमें सिध्य क्या करना हमें सिध्य करना है कि एरिया ओफ A D X जो है वो एरिया ओफ A C Y के बराबर है अब देखो A C Y कहा है A, C, Y जो है वो ये वाला त्रिबूज है ठीक है ये वाला त्रिबूज अब हमें ये वाला त्रिबूज जो है वो इस त्रिबूज के बराबर करना है तो इसको हम कैसे करेंगे तो देखो हमने प्रश्ण के अंदर दो समानतर रेखा है और ली थी कौन सी ये जो CX है सरी XC, XY है ठीके वो इस AC के क्या है? समानतर है तो अब ये दोनों जो है आपस में रेखा है जब समानतर है तो यहाँ पर एक समलंग चत्रबुझ और बन रहा है बन रहा है कौन सा चत्रबुझ बन रहा है? यहां पर समलम चत्रूबूज यह वाला कि देंगो जियान से समझना इसको यहां पर एक्स वाई और यह यहीझ ठीक है इसके अंदर भी दो त्रिबूज बन रहे हैं कौ् bricks देखो एक तो यह वाला बन रहा है A Y C एक तो बन रहा है A Y C एक यह त्रिबूज बन रहा है और दूसरा इसके अंदर त्रिबूज बन रहा है देखों यह हमने डॉट लाइन से यहाँ पर X और C को मिला है था है ना तो A C X ACX यहाँ पर यह हमने dot line से इसको मिला है था तो यहाँ पर आधार इनका क्या हो गया AC और इससे दो त्रिबूज बन रहे हैं एक तो ACX और दूसरा आपका क्या हो गया ACY यह दो त्रिबूज बन रहे हैं तो अब मैं यह समलम चत्रिबूज ले रहा हूँ एक तो त्रिबूज मैं ले रहा हूँ ACX है ना और दूसरा त्रिबूज ले रहा हूँ AYX एक त्रिबूज हो गया ACY दूसरा त्रिबूज कौन सा हो गया इसमें ACX इन दोनों का है ना आधार जो है का आधार इन दोनों का आधार क्या है ये AC इन दोनों का आधार क्या है AC है तथा दोनों ही त्रिबूज समानतर रेखा एक तो आपके हो गई AC वह दूसरी हो गई XY इन दोनों के बीच में इस्तित है इस्तित है अतव मैं कह सकता हूँ कि त्रिबूज ACX का जो छेतरपल होगा या ACY यानि एरिया ओफ ACY जो है वो एरिया ओफ ACX के क्या होगा बराबर होगा यह हो जाएगा हमारा समीकरन नमबर 2 है ना अब देखो हमें सिद्ध करना ADX जो है वो ACY के बराबर है समीकरन 1 में हमें ADX मिल गया समीकरन 2 में हमें ACY मिल गया अब देखो 1 और 2 में ACX इसमें भी है और ACX इसमें भी है तो समीकरन 1 और 2 के परियोग से यह भी ACX के बराबर है और यह भी ACX के बराबर है यानि दोनों यह समिक्रण आपस में क्या है बराबर है तो मैं समिक्रण एक और दो से कह सकता हूँ समिक्रण एक व दो से मैं यह कह सकता हूँ कि यह जो छेटरपल है area of ADX ठीक है वो area of ACY के क्या है बराबर है ठीक है यह हमारा क्या हो गया सिद्ध हो गया तो आप इसका screenshot ले सकते हो 14 है आकरती में AP समानतर BQ समानतर CR है यानि एक आकरती दी है जिसमें ये AP जो है BQ के समानतर है BQ जो है वो CR के समानतर है कहने का मतलब ये तीनों ही रेखा हैं आपस में समानतर है सिद कीजिये कि area of AQC यानि AQC ये जो त्रिबूज है बड़ा वाला इसका चेत्रफल area of PBR इस त्रिबूज के चेत्रफल के क्या है बराबर है देखो बहुत ही simple प्रश्न है हम जानते हैं कि जब दो आमने सामने की रेखा हैं आपस में समानतर हो ठीक है चतरफूज के एक जुड़ा आपस में अगर समानतर है तो वो एक संबलम स इसेंद़ाफूज में इस चत्रबुज में AP और BQ आपस में क्या है? समानतर है AP, समानतर, BQ है ठीक है? इसके अलावा अगर मैं दो त्रिबुज लेता हूँ ABQ और PBQ तो इन दोनों ये दोनों ही जो त्रिबुज है इनके आधार क्या है? common है BQ इनका आधार है तथा आधार BQ है अतह मैं ये कह सकता हूँ कि area of ABQ ABQ जो है वो area of PBQ के बराबर है PBQ के क्या है बराबर है? ये हो जाएगा हमारा समिकरन नंबर एक PBQ के बराबर है ये हो गया हमारा समिकरन नंबर एक ठीक है? यहाँ आप चाओ तो पूरी line लिख सकते हो जो अबने NEM पढ़ा है कि यहाँ दो त्रिबुज है और दोनों ही त्रिबुजों का आधार एक ही है और दोनों त्रिबुज जो है समानतर रेखाओं के बीच में इस्तित है ठीक है? मैंने इतना नहीं लिख के सीधा shortcut में लिख जाए भई AP और BQ समानतर है और यहाँ आधा जो है BQ के अगर मैं मानता हूँ तो दोनों का छेतरफल आपस में क्या होगा? बराबर होगा यही देखो सम्बलम चतुर्बुज दूसरा लेड़ाओं में सम्बलम चतुर्बुज अब नीचे बादा BQRC है ना सम्बलम चतुर्बुज BQRC में BQ जो है वो CR के समानतर है यह देखो यहाँ दिये रेखा है BQ समानतर CR ठीक है? तथा अगर मैं आधार आधार वापस इस BQ को लेता हूँ BQ को आधार लेता हूँ BQ आधार है आधार है तो मैं कह सकता हूँ तो मैं क्या कह सकता हूँ देखो यहाँ अगर मैंने BQ आधार लिया तो देखो इसके कारण जो यहां त्रिबूज बनाए यह वाला नीचे वाला और इसके कारण एक त्रिबूज और बनाए यह वाला ठीके इन दोनों का छेटरपल आपस में क्या होगा बराबर होगा यानि कि area of b c q b c q बराबर होगा area of q b q r बी क्यू आ ठीके ये हो जाएगा हमारा सन्मिकरन नंबरढ दू लेकिन हमें तो a qc करना है तो देखो उपर वाले त्रीज में मैंने कौन से दो त्रीज Lilight यह वाले दो त्रीज लिएती एक तो यह वाला और दूसरा ये वाला त्रिबूज लिया था ठीक है अब मुझे सिद्ध क्या करना है मुझे सिद्ध करना है A Q C का जो चैत्रपल है वो P B R के बराबर है तो एक तरफ तो मेरे पास ये आला त्रिबूज है दूसरे समीकरण मेरे पास ये नीचे वाला त्रिबूज है तो क्यों न हम इन द दो को जोडने पर, जोडने पर, तो समिखरने एक के बराबर के साइड में दोनों पक्सों को हम जोड़ेंगे, एक तो ABQ में BCQ जोड़ेंगे, एक तो होगे area of ABQ प्लस BCQ, area of BCQ, और बराबर के इस साइड में हमें इन दोनों को जोड़ना है, area of PBQ में हमें जोड़ना है, area of BQ QR, ठीक है, तो देगो, इन दोनों को जोड़ने पर क्या मिला, यह हो गया, ABQ, यानि एक तो यह वाला त्रिभूष हो गया, दूसरा यह हो गया, BCQ, BCQ, यानि यह नीचे वाला त्रिभूष हो गया, यह दोनों त्रिभूष आपस में जूडके बन गया, AQC, है ना, या, QC तो इन दोनों को जोड़ूंगा तो मुझे मिलेगा area of A Q C बराबर इन दोनों को जोड़ना है PBQ PBQ यानि यह वाला त्रिबूज और BQR BQR यानि यह वाला त्रिबूज ठीक है अब यह दोनों त्रिबूज जोड़ेंगे तो हमें क्या मिलेगा PBR यह हो जाएगा area of PBR और दे 15 है चत्रभूज ABCD के विकंड AC और BD पर परस पर बिंदू O पर इस प्रकार प्रतिछेद करते हैं कि area of AOD बराबर है area of BOC तो हमें एक चत्रभूज दिया है A B C और D ठीक है इसमें दो विकंड है एक तो AC और दूसरा BD तो हम विकंड बनाएंगे एक तो हो गया AC थोड़ा रिवस्तित करते हैं इसको एक तो हो गया AC और दूसरा हो गया BD ये दो विकंड हो गये और ये दोनों ही जो है O बिंदू पर क्या करने है प्रतिछेद कर रहें और इस प्रकार प्रतिछेद करने है कि area of AOD AOD का जो चैतरफल है ये वाला चैतरफल है ना ये वाला चैतरफल जो है वो BOC के चैतरफल के क्या है बराबर है यानि इस त्रिभुज के चैतरफल के बराबर है ये हमें दिया हुआ हमें सिद्ध करना है कि ये ABCD एक समलम चतरफुज है और ये समलम चतरफुज कब बनेगा यदि हम इस चत्रबुज के आमने सामने भुजाओं का एक जोड़ा समानतर कर दे यानि AB को इस DC के समानतर लेके आ जाएं तो ये एक समलम चत्रबुज बन जाएगा सबसे पहले देखो हमें दिया हुआ है Area of AOD जो है वो Area of BOC के बराबर है ये हमें दिया हुआ है प्रशने के अंदर है ना इसे मैं समिकरण एक ले लेता हूँ अब देखो ये दोनों ही त्रिबुज जो है अलग-अलग आधार से बने हुए है अगर मैं इन दोनों त्रिबुजों को एक आधार पर बना लेता हूँ ठीक है तो मैं इन दोनों भुजाओं को समानतर कर दूँगा लेकिन इन दोनों त्रिबूजों को मुझे क्या करना पड़ेगा बड़ा बनाना पड़ेगा बड़ा बनाने का मतलग एक ही आदार का बनाना पड़ेगा तो हम क्या करेंगे, इन दोनों त्रिबूजों में ये जो वाला त्रिबूज है, ठीके, ये जोड़ देंगे, कौन सा त्रिबूज जोड़ देंगे, A, O, D त्रिबूज जोड़ देंगे, तो हमें यहाँ पर एक बड़ा त्रिबूज मिलेगा, एक तो मिलेगा A, B, D, दूस area of Trioogle AOB य dolnode जोड़ने का मतलब है कि Balabar के इस साइड में AOB जोड़ना है और Balabar के इस साइड में AOB जोड़ना है यहाँ लिखेंगे area of इधर क्या है? اور AOD में हमें क्या जोड़ना है? Area of AOB है ना? फिर Balabar के इस साइड में क्या है area of BOC और इसमें भी हमें क्या जोड़ना है AOD प्लस area of AOB जोड़ना है अब ये दोनों त्रिबूज जुड़के क्या बनेंगे AOD और AOB जुड़कर बन जाएंगे ABD तो यहां लिखेंगे area of ABD और ये दोनों त्रिबूज BOC और AOB जुड़कर क्या हो जाएंगे A, B, C area of त्रिबूज A, B, C अब देखो इन दोनों त्रिबूजों से हमें क्या मिल रहा है इन दोनों त्रिबूजों से हमें ये पता चल रहा है कि ये जो दोनों त्रिबूज है इनका आधार एक ही इनका आधार क्या है एक ही है, और दोनों का छेतरफल हमने क्या कर दिया, बराबर कर दिया, तो हमने एक नियम पढ़ा था, कि जब किसी दो त्रिबूजों के, किसी चतरबूज के अंदर, दो त्रिबूज ऐसे हो, कि उनका आधार एक ही हो, तथा दोनों का छेतरफल भी आपस में बराबर हो, तो यहाँ पर यह दोनों भुजाओं पर जहां यह त्रिबूज इस्तित है यह दोनों भुजाओं आपस में क्या होगी समानतर होगी तो जब यह दोनों भुजाओं समानतर हो जाएगी तो यह हमारा क्या बन जाएगा एक समलम चत्रबूज बन जाएगा तो यहाँ लिखेंगे त्रिबूज A, B, C का छेत्रफल बराबर है तथा दोनों का आधार क्या है? A, B है दोनों का आधार A, B है अतह दोनों त्रिबूज समानतर रेखा A, B, W, D, C पर इस्तित होंगे इस्तित होंगे यानि कि हमने क्या कर दिया? इन दोनों ही रेखाओं को समानतर बना दिया कि जब छेत्रफल तथा आधार A की हो छेत्रफल समान हो आधार A की हो तो दोनों त्रिबूज जो है समानतर रेखाओं पर इस्तित होते हैं तो हमने क्या करा इन दोनों को समानतर देखा बना दिया यहां अब लिखेंगे यहां A B समानतर D C है इसलिए इसलिए A B C D एक समलंग चतुर्भुज है यह हमारा उत्तर हो जाएगा प्रश्ण सोला है आकरती में area of DRC area of DPC के बराबर है यानि कि DRC का जो चैतरपल है इस त्रिभुज का जो चैतरपल है यह वाला त्रिभुज यह जो त्रिभुज है ठीक है इस त्रिभुज का चैतरपल DPC यानि यह वाला चैतरपल ठीक है अंदर यह वाला इस त्रिभुज के चैतरपल के क्या है बराबर है यह हमें दिया हुआ है और area of BDP area of BDP यानि यह पूरा बड़ा वाला त्रिभुज ठीक है area of ARC यानि यह पूरा बड़ा वाला त्रिभुज इन्हें दोनों का चैतरपल भी आपस में बराबर है दर्साइए कि दोनों चत्रपुज ABCD और DCPR समलम है अब यह उपर वाला चत्रपुज और नीचे वाल नीचे वाले को हम समलम बनाते हैं तो यहां मैं चत्रपुज ले रहा हूं DCPR तो सबसे पहले यहां चत्रपुज कुहां सा ले रहा हूं है चत्रपुज DCPR में हमें दिया है पहले से दिया है कि area of DRC जो है वो area of DPC के बराबर है और हमें क्या दिया है तथा देखो इन दोनों ही त्रिबुजों का आधार एक common है DC है दोनों त्रिबुज का आधार क्या है DC तथा दोनों त्रिबुज दोनों त्रिबुजों का आधार क्या है DC DC है अतह मैं ये कह सकता हूँ कि जब दो त्रिवू जो का छेतरपल आपस में बराबर हो और दोनों का आधार एक ही हो तो इसके आमने सामने की भुजा है हमेशा क्या होगी समानतर होगी अतह मैं यहां सिदा लिख सकता हूँ जो DC है वो समानतर होगी आरपी के यह बुजा इसके समानतर होगी जब यह दोनों बुजाएं समानतर है तो मैं कह सकता हूँ कि यह DCPR एक समलंब है है ना तो यह लिखेंगे अतह अतह DCPR एक समलंब है समलंब है ठीक है एक तो यह हो गया अब हमें ABCD ABCD इसको भी समलंब करना है लेकिन इसमें हमें क्या दिया है यह वाली चीज़ दियुए यानि बड़े त्रिबूज हमें दियुए देखो बहुत आसान है तो यहां पुनहां हमें जो चीज़े दियुए यह हम लिखेंगे पुनहां पुना हमें दिया हुआ एक तो एरिया ओफ डी आर सी बराबर है एरिया ओफ डी पी सी के यह हमें पहले दिया हुआ है ना कहां है एरिया ओफ डी आर सी यह वाला जो त्रिबूज का चैत्रफल है वो डी पी सी इस त्रिबूज के चैत्रफल के बराबर हमें दिया हुआ है ठी यह मैं समीकरण एक ले लेता हूं area of area of B, D, P जो है वो area of A, R, C के बराबर है A, R, C के बराबर है अब देखो B, D, P कौन सा है B, D, P यह उल्टा है ठीके पहले समीकरण में हमें DRC दिया DRC वो इस साइड में है ठीके और दूसरी बार जो यह वाला हमें दिया हुआ है छेतरफल बराबर आपस में वो इस तरफ वाला त्रिबूज है तो हम एक काम करेंगे इसको उल्टा करेंगे क्योंकि मुझे ज़र इसको लाना है तो मुझे एक तरफ के त्रिबूज चाहिए तो यह काम करते है इसको इस साइड में लिख देता है तो मैं इसको लिख सकता हूँ या या इसको इधर लिख देता हूँ area of ARC बराबर है area of BDP के है ना यह हो गया हमारा समिकरण नमबर 2 अब हम सब समिकरण एक में से समिकरण 2 घटाएंगे तो हमें ये उपर वाले दो त्रिबूज मिलेंगे, कौन से, एक तो ये वाला त्रिबूज मिलेगा, ठीक है, और दूसरा ये वाला त्रिबूज मिलेगा, इनका छैतरफल हमें आपस में बराबर मिलेगा, जैसे ही मुझे उपर वाले ये दोनों त्रिबूज आपस का तो हम क्या सकते हैं A, B, C, D, X, Samblam, C, Turghuj, होगा तो हम क्या करेंगे समीकरण 2 में से 1 को घटाएंगे समीकरण 2 में से समीकरण 1 को घटाने पर तो देखो समीकरण 2 जो है वो क्या है ए आर्ची ए आर्ची एरिया ओप A, R, C, इसमें से हमें क्या घटाना है एक को तो बराबर के इस साइड में जो है उसको इसमें से घटाना है और बराबर के इस साइड में जो है इसको इसमें से घटाना है तो हम A, R, C में से क्या घटाएंगे DRC, area of DRC घटाएंगे, बराबर, इस साइड में हमें समिकरन दो क्या दिये है, area of BDP, समिकरन एक में इधर क्या दिया है, DPC, इसमें से area of DPC को घटाएंगे, अब देखो, ARC क्या है, ARC ये बड़ा वाला त्रिभूज है, इसमें से हमें क्या घटाना है, DRC, यानि कि ये छोटा बड़ा त्रिभूज हमें, इसमें से घटाना है, ये मैंने इसमें से इसको घटा दिया, ठीक है, हटा दिया, तो मेरे पास उपर क्या बचा, उपर बचा, ADC है ना, तो घटाने पर बचा area of ADC, बराबर, यहां मेरे पास क्या है, BDP, BDP, ये बड़ा वाला त्रिभूज है, ठीक है, इसमें से मुझे क्या घटाना है, DPC, यानि ये वाला त्रिभूज इसमें से मुझे हटाना है, घटाना है, ये घटा दिया मैंने, तब क्या बचा, BDC त्रिभूज बचा, यहां बचेगा area of BDC, ठीक है, अब देखो, यहां पर हमें क्या चीज मिल रही है, कि इन द BD में, त्रिभूज, A, D, C, V, त्रिभूज, B, D, C, जो है, B, D, C, B, D, C, का चैत्रफल, का चैत्रफल, यहां देखो, बराबर है, चैत्रफल, बराबर है, तथा, दोनों का, दोनों का, आधार, दोनों का आधार, एक ही है, और वो क्या है, D, C, दोनों का आधार, D, C है, अतह हम कह सकते हैं कि AB जो है वो DC के समानतर होगी और जब AB और DC समानतर है तो हम ये भी कह सकते हैं ABCD1 समलंब सफल समलंब चतुरूज है ठीक है यही हमें सिद्ध करना था तो अगर मेरी वीडियो आपको पसंद आ रही है तो वीडियो को लाइक करो, अपने दोस्तों को शेर करो, धन्यवाद वीडियो को लाइक लिए आपको YouTube के सर्च में जाना है उपर लिखना है वी नेक लाइक लाइक लेगा इसमें आपको मेरा चैनल दिखाया देगा चैनल में आपको जाना है इसके बाद में यहाँ पर देखो होम वीडियो और प्लेयलिस्ट का उप्सन है तो इस प्रकार से आप मेरी प्लेयलिस्ट पास सकते हैं